आज हम मथुरा का पेड़ा बनाएँगे जो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है। मथुरा का पेड़ा सिर्फ दूध से बनता है, इसमें और कोई चीज़ नहीं मिलाते हैं। दूध को अच्छे तरीके से जला लेते हैं। जब ये मावा की तरह हो जाता है तो पाँच सात मिनट तक और इसे भूनते हैं तो इसका कलर इस तरह से चेंज हो जाता है, लाइट ब्राउन हो जाता है और ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है। इसका कोई शेप नहीं होता है, कैसे भी आप इसकी डिज़ाइन दे सकते हैं। और बनाना बिल्कुल आसान है, बस पाँच मिनट ज़्यादा पकाना पड़ता है इसको।
नमस्कार, वैष्णवी हेल्दी फूड में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सबसे एक निवेदन करना चाह रहा हूँ, प्लीज़ यदि हमारी वीडियो आपको ज़रा से भी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। प्लीज़ बेल आइकन बटन को प्रेस कर लेंगे तो लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप सबको मिलते रहेंगे।
मथुरा का पेड़ा बनाने के लिए गैस पे एक थोड़ा सा भारी तले के कढ़ाई रखेंगे और इसमें दो चम्मच पानी डालेंगे, कढ़ाई में लगा देंगे पानी। उसके बाद दूध डाल लेंगे। पानी डालने से थोड़ा सा तो कढ़ाई में दूध चिपकता नहीं है। हम एक लीटर दूध ले लिए, भैंस का दूध है। भैंस के दूध में मावा ज़्यादा निकलता है। जब तक दूध में उबाल आएगा तब तक हम ये छः सात इलायची ले लिए, हरी वाली छोटी, इसका पाउडर बना लेंगे, अच्छा टेस्ट आता है। और पाउडर बनाने के बाद पाँच मिनट में दूध में भी उबाल आ चुका है। दूध को हम लगातार चलाते हुए पकाएंगे, गाढ़ा करेंगे, छोड़ेंगे नहीं, लगातार इसे चलाते रहना है। जो मलाई किनारे पर लगे उसे छुटाते जाएं खुरोच कर। और अभी मैं गैस का फ्लेम हाई रखी हूँ क्योंकि दूध अभी गाढ़ा नहीं हुआ है, इसलिए। मथुरा का पेड़ा बनाना बिल्कुल आसान है, सिर्फ दूध से बनता है ये और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है। दूध अब आधा रह गया है जल के। जब दूध आधा हो जाए, आधा जल गया आप देख पा रहे होंगे, तब गैस का फ्लेम मीडियम कर लें। मैं गैस का फ्लेम मीडियम कर ली हूँ, लगातार चलाते हुए दूध को पका रही हूँ। जब दूध आधा हो जाए तो इसमें हम आधा कप चीनी डाल देंगे। एक लीटर दूध में आधा कप चीनी मैं डाली हूँ, लगभग नब्बे या सौ ग्राम चीनी है। चीनी थोड़ा बहुत आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, वैसे इतना चीनी ठीक है। और इसे हम ऐसे खरोच लेंगे जैसे साइड में मलाई न लगे और लगातार चलाते जाएंगे। गैस का फ्लेम मैं मीडियम रखी हूँ। थोड़ा और गाढ़ा हो जाएगा तो लो कर लेंगे, क्योंकि जब दूध गाढ़ा हो जाता है तब गैस तेज़ रहती है तो कढ़ाई के तले में पकड़ लेता है। काफ़ी गाढ़ा हो गया है, आप देख पा रहे होंगे। इस तरीके से लगातार चलाते जाएंगे, मलाई छुटाते जाएंगे, इसे पका लेंगे। आप त्योहारों में बनाएं या जब आपकी खाने की इच्छा हो तब बनाएं। मथुरा का पेड़ा खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है। अब और गाढ़ा हो चुका है, धीरे धीरे कलर चेंज हो रहा है, आप देख पा रहे होंगे। इस टाइम पर अब गैस का फ्लेम मैं लो कर ले रही हूँ। अगर लो नहीं करूँगी तो कढ़ाई के तले में दूध पकड़ लेगा। बिल्कुल गाढ़ा हो रहा है दूध।
मावा की तरह हो जा रहा है। धीरे धीरे कलर इसका चेंज हो जाएगा। अभी 5 मिनट पकाऊंगी, उसके बाद कलर इसका लाइट ब्राउन हो जाएगा। थोड़ा सा और पकाना पड़ेगा। गैस के फ्लेम लो ही रखेंगे और लगातार चलाते जाएंगे। सिर्फ 5 मिनट ज़्यादा इसे भूनना पड़ता है मावा को, तब जाकर इसका कलर चेंज हो जाता है। और इसी वक्त हम इलायची पाउडर भी डाल देंगे, इसमें मिला लेंगे। एकदम धीमी आंच पे पकाएंगे। अभी जब भूनेंगे तो साइड में और पकड़ लेगा ये मावा, क्योंकि बिल्कुल गाढ़ा हो चुका है ना, इसलिए। वैसे सफ़ेद पेड़ा बहुत बढ़िया बनेगा, इतना गाढ़ा उतार लेंगे तो। देखो अब कलर चेंज हो रहा है। साइड में थोड़ा सा मावा पकड़ लिया है, छुटाने पर इसका थोड़ा सा लग गया है, आप देख पा रहे होंगे। इसीलिए गैस बिल्कुल लो रखें इस टाइम पर। मैं कढ़ाई उतार ली हूँ। थोड़ा सा ठंडा हो जाता है तो गाढ़ा हो जाता है जल्दी से। सिर्फ 5 मिनट ही एक्स्ट्रा भूनना पड़ता है इसको। थोड़ा ठंडा हो जाएगा तब हम इसका पेड़ा का शेप दे लेंगे। अभी थोड़ा गर्म है हल्का, 5 मिनट बाद बिल्कुल ठंडा हो जाएगा। थोड़ा भी हम चम्मच से मैश कर देंगे, फिर हाथ से इसे मसल लेंगे। ऐसे हाथ से अगर आप मसल लेंगे अच्छे तरीके से, बिल्कुल स्मूथ हो जाएगा ये पेड़ा, मुंह में जाते ही घुल जाएगा, बिल्कुल मक्खन की तरह हो जाता है ऐसे मसलने से। लेकिन जब थोड़ा ठंडा हो, हाथ टच करें तभी इसे मसलें। और पेड़े के शेप अपनी इच्छा अनुसार दे सकते हैं। मथुरा के पेड़े में कोई शेप नहीं होता है, कैसे भी डिज़ाइन बना दो और छोटा बड़ा अपने हिसाब से बना सकते हैं, जितना छोटा बड़ा आपको बनाना हो। और मैं इस तरीके से बना ले रही हूँ। फुल फैट का दूध है इसलिए इसमें घी काफ़ी है, चिकनाई काफ़ी है, प्योर मावा है ना, कोई मिलावट नहीं है। देखें मेरे हाथ में कितना घी लग रहा है, क्योंकि मावा हम थोड़ा सा और भून दिए ना, इसलिए घी छोड़ दिया है। तो मथुरा का पेड़ा आप ऐसे बना सकते हैं, चाहे तो ऐसे। अभी ये सॉफ्ट है बिल्कुल, ऐसे करेंगे तो थोड़ा सा डिज़ाइन से ऐसे बन जाता है। ये देखें, ऐसे ही बना लें, कोई डिज़ाइन नहीं होता है मथुरा के पेड़े का। लेकिन मैं थोड़ा सा हल्का सा इसको ऐसे बना दे रही हूँ, आपको जैसे अच्छा लगे रोल भी कर सकते हैं। इस तरीके से मैं बनाकर रख ले रही हूँ। मथुरा के पेड़े में कोई चीज़ मिलाया नहीं जाता है, सिर्फ दूध और चीनी दो ही चीज़ से बन जाता है, इसीलिए खाने में ज़्यादा स्वादिष्ट होता है ये। और इसे आप 20-25 दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं, ख़राब नहीं होगा, क्योंकि अच्छे तरीके से भुना हुआ है ना मावा, इसलिए। और इसके ऊपर आप अपनी मनपसंद ड्राई फ्रूट्स लगा सकते हैं, जो आपको अच्छा लगे। तो मैं सारा पेड़ा ऐसे बनाकर तैयार कर ले रही हूँ।
इसे आप किसी भी त्यौहार में बना सकते हैं या जब खाने की इच्छा हो तब बनाएं। इसमें कोई मिलावट नहीं है, बहुत ही स्वादिष्ट होता है। इसे बड़े बच्चे सभी पसंद करेंगे। इसके ऊपर मैं पिस्ता लगा दे रही हूँ। आप ज़्यादा दूध से भी बना सकते हैं, मैं सिर्फ एक लीटर दूध से बनाई हूँ। भैंस का दूध है, मावा अच्छा निकला है और बनके मेरा पेड़ा तैयार हो चुका है। बहुत ही बढ़िया पेड़ा है। आप दिवाली पर ज़रूर बनाएं, भगवान का भोग लगाएं और ख़ुद भी खाएं।